बात हो रही है हिंदुस्तान के भविष्य की और ऐसे में जो सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी जिसके ऊपर आ जाती है वो है आज के युवा की। और वो युवा जब मेहनत करेगा, परसिस्टेंट रहेगा, हार्ड वर्क करेगा, चाहे वो उसका काम हो चाहे वो उसकी पढ़ाई हो, तभी हमारा आने वाला भविष्य सुरक्षित होगा।
जी। जी हाँ, बिल्कुल। और अभी तो दौर भी वही चल रहा है, कई सारी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होने वाली हैं, कुछ एग्ज़ाम्स के रिजल्ट्स आ रहे हैं, बच्चे अपने करियर चुनाव के लिए थोड़े चिंतित भी हैं और इसीलिए DD Morning Show का हमेशा से उद्देश्य रहा है कि जो हमारे एस्पायरेंट्स हैं, फिर चाहे वो सी यू ई टी एग्ज़ाम्स हो, जे डबल ई हो, नीट हो या यूपीएससी एग्ज़ाम, जिसे one of the most difficult exams of India माना जाता है।
बिल्कुल। बिल्कुल। तो हाल ही में हमने देखा भी कि सिविल सर्विसेज के यूपीएससी के रिजल्ट्स भी आए हैं और उनमें से एक जो सफल कैंडिडेट हैं, वी आर वेरी डिलाइटेड कि वो आज हमारे साथ स्टूडियो में हैं। आइए स्वागत करते हैं Shreya Shakya का, जिन्होंने सफलतापूर्वक यूपीएससी क्लियर करा है।
जी।
आपका बहुत बहुत स्वागत है श्रेया, नमस्कार।
धन्यवाद। नमस्कार, धन्यवाद।
तो सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत ढेरों मुबारकबाद और ये बताइए कि आपका जो यूपीएससी में क्या रैंक आया है?
जी, मेरा रैंक है 519।
जी जी।
अच्छा।
आ, श्रेया, क्या मोटिवेटिंग फैक्टर रहा जब आपने यूपीएससी करने का निर्णय लिया, आपने एग्जाम्स दी, कई सारे उतार चढ़ाव निश्चित आए होंगे और जितने भी एस्पायरेंट्स होते हैं उनकी लाइफ में आते हैं, तो वो क्या इंस्टिंक्ट था, वो क्या मोटिवेटिंग फैक्टर था जो आपकी लाइफ में बदलाव का कारण बना?
अ, सबसे पहला तो इंटरनली जो मैं मोटिवेटेड थी, क्योंकि मुझे करना था, I had to do it. अंदर से एक मन था मेरा कि I have to try for civil services.
हम्म
जी।
उसके बाद लाइफ में बहुत सारे उतार चढ़ाव आते, जैसा कि आपने बोला, तो उसके लिए एक सपोर्ट सिस्टम थे मेरे पेरेंट्स
हम्म। जी।
हम्म
और फ्रेंड्स।
हम्म। जी जी। तो
देखिए, आज आप एक रोल मॉडल हैं सभी के लिए और बहुत सारे बच्चे आपसे जुड़ना चाह रहे हैं, सवाल पूछना चाह रहे हैं। आप सभी को बता दें ये एक फोन इन कार्यक्रम रहेगा। अगर आपके मन में कोई संशय है, कोई भी किस्म का सवाल है तो आप हमसे जुड़ सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं। हमारा फोन नंबर है, कृपया नोट कीजिए, zero one one two three zero nine seven five three two.
तो श्रेया हमारे साथ मौजूद है, एक सफल एस्पायरेंट या सफल कैंडिडेट अब कहना चाहिए, एस्पायरेंट नहीं, आप सफल हो चुकी हैं। श्रेया, आपसे ये भी जानना चाहेंगे, आपने कब तय किया सिविल सर्विसेज करना है, या क्या आपने पहले ही ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट का चयन किया था, आपका सब्जेक्ट क्या था, टर्निंग पॉइंट कब था?
सर एक्चुअली मेरा साइंस सब्जेक्ट था, तो इट्स जनरली ऐसा होता है कि जो बच्चे साइंस लेते हैं तो उनको इस फील्ड में नहीं उतना प्रोत्साहन मिलता है।
जी।
हम्म।
जी।
पर मेरा भी कुछ ऐसा ही था कि एमएससी करने के बाद मेरे पास फेलोशिप थी जेआरएफ की, तो but that was a hard decision.
हम्म, हम्म, ओके।
मैंने ये डिसीज़न लिया कि आ, मैं उस फेलोशिप को छोड़कर
हम्म।
ओ।
यूपीएससी की तैयारी करूँगी
हम्म।
हम्म, हम्म।
और ये तीन साल की जर्नी रही मेरी।
जी।
हम्म, हम्म।
तो ज़रूरी नहीं है कि ह्यूमैनिटीज़, बल्कि अभी तो इंजीनियरिंग के भी काफ़ी स्टूडेंट्स निकाल रहे हैं इस एग्ज़ाम को।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
हम्म।
तो मेरा बायोलॉजी सब्जेक्ट था, but rather than choosing medical
हम्म।
ओ।
मुझे सिविल सर्विसेज का मैंने चयन।
देखिए, बच्चे जनरली साइंस बैकग्राउंड से जो होते हैं वो लुक्रेटिव करियर्स इंजीनियरिंग और, अ, मे बी डॉक्टर बनना चाहते हैं, लेकिन आपने एक जन सेवा का, uh, हम कहेंगे एक, अ, करियर चुना है।
जी।
तो ऐसे में क्या ऐसी चीज़ें थी जिन्होंने आपको कॉन्स्टेंटली मोटिवेटेड रखा? देखिए, 3 साल की तपस्या आपने की तब जाके आप यहाँ पहुंची हैं, तो कंसिस्टेंटली अपने आप को मोटिवेट रखने के लिए क्या करना चाहिए?
कंस्टेंटली मोटिवेटेड रखने के लिए एक चीज़ मेरे मन में रहती थी कि जब भी मैं किसी को देखती थी एंड पुअर पीपल हो गए या फिर कुछ भी, तो आ, मुझे लगता था कि मैं इनके लिए कुछ कर सकती हूँ।
जी।
और सिस्टम में भी मुझे लगता था कि कुछ अपना मैं योगदान दे सकती हूँ, जैसा कि अभी विकसित भारत का नरेंद्र मोदी का विज़न है, तो फिर मुझे लगता था कि उस भारत में मेरा क्या योगदान होना चाहिए,
हम्म, हम्म। जी।
हम्म।
तो मैं चाहती थी कि इस तरीके से मैं करूँ।
श्रेया, जो एस्पायरेंट्स हैं जो यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए कुछ प्रिपरेशन टिप्स आपकी तरफ से कि किन सब्जेक्ट्स को ज़्यादा समय दें, कम दें, या क्या प्रिपरेशन के लिए क्या, अ, मतलब स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए?
हाँ, स्ट्रैटेजी सबकी इंडिविजुअल होती है। मेरी ये स्ट्रैटेजी थी, तीन पॉइंट्स पे मैंने काम करा था।
हम्म।
पहला तो ये था कि सिलेबस को देखो, syllabus you have to finish
हम्म।
hmm.
and it is an elephant size, बहुत बड़ा सिलेबस यूपीएससी का मानते हैं।
करेक्ट, करेक्ट।
उसके अलावा रिवीजन, क्योंकि का, काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम पढ़ तो बहुत सारा लेते हैं बट हम रिवाइज़ नहीं करते।
हम्म।
हम्म।
तो तीन चार बार जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं उनको रिवाइज़ करते रहिए,
जी।
हम्म।
डेली बेसिस पे
हम्म।
हम्म।
करिए, वीकली बेसिस पे करिए।
हम्म।
अभ्यास करना बहुत ज़रूरी है। एक कॉलर जुड़ गए हमारे साथ, हरियाणा से दर्शन कुमार जी बात कर रहे हैं।
हाँ।
अगर आवाज़ आती है तो अपना प्रश्न पूछिए।
हाँ जी, आवाज आ रही जी।
जी पूछिए, प्रश्न पूछिए।
ये पूछना है कि जी इन्होंने अपनी सफलता के लिए कितना परिश्रम किया, कहाँ से कोचिंग ली, कैसे सफलता हासिल की?
तो उनका पूछना है कि आपने कितना परिश्रम किया। अब जैसे कहा जाता है कि एक दिन में, अ, 7 से 8 घंटे, अ, कंसिस्टेंटली आपको पढ़ाई करनी पड़ती है, तो क्या ये एक मिथ है या सच में इतनी मेहनत जाती है?
आ, ये मिथ नहीं है, सात से आठ घंटे तो पढ़ना पड़ता है।
<laughs> जी।
फाइव आवर्स, पाँच घंटे का भी ठीक है, पर ये नहीं कि दस बारह घंटे हमें पढ़ना पड़े या
हम्म। हाँ।
हम्म हम्म
चौदह घंटे पढ़ना पड़े या पूरे दिन, कुछ लोग कहते हैं कि
हम्म।
हम्म
हमने अपने आप को एक कमरे में बंद कर लिया और हमने
हम्म
हम्म।
पढ़ाई करी, तो वो ज़रूरी नहीं है।
हम्म।
आपकी अपनी लाइफ है, आप सिक्स टू सेवन आवर्स दीजिए, फाइव आवर्स दीजिए पढ़ाई को।
हम्म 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 हम्म।
हम्म।
तो Shreya Shakya क्या मानती, क्वांटिटी स्टडी बेहतर है या क्वालिटी स्टडी बेहतर है?
एक तो क्वालिटी स्टडी होनी चाहिए, क्वांटिटी से फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म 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 जी
मैं बहुत कम पढ़ती थी, स्पोर्ट्स वगैरह में भी थी और एक्टिविटीज़ में भी, और उसके अलावा डिसिप्लिन।
जी।
हम्म।
इट ऐसा नहीं होना चाहिए कि आज तो आपने पढ़ लिया बारह घंटे, फिर आप तीन दिन तक कुछ नहीं पढ़ रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
राइट राइट। नहीं, और जैसे आपने बताया कि इतने लंबे समय तक आपको एक सिटिंग करनी पड़ती है, तो ऐसे
हम्म
हम्म।
में I am sure physical health बहुत ज़्यादा आपकी it takes a toll on your body also. और साथ ही जैसे कई बच्चे सफल नहीं हो पाते तो वो डिप्रेशन, एंग्जाइटी ऐसी चीज़ों के शिकार हो जाते हैं। तो ऐसे में अपनी मेंटल और फिजिकल हेल्थ को कैसे बरकरार रखें, उस पर कैसे ध्यान दें?
पहली चीज़ तो ये है कि ये कोई ज़िंदगी मौत का सवाल नहीं है। <laughs> यूपीएससी है, मेरे पास प्लान बी था, सबके पास एक प्लान बी होना चाहिए क्योंकि ये बहुत डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम है।
राइट।
और फिज़िकली अपने आप को फिट रखने के लिए आपको एक्सरसाइज, योगा, जैसे मैं तो हुला हुपिंग करती हूँ
हम्म।
हम्म
और बैडमिंटन भी खेलती हूँ, तो इस तरीके की चीज़ें। बैडमिंटन तो मैं डेली ही खेलती हूँ, तो वो आपके स्टडी ब्रेक्स होते हैं एक तरीके से।
जी।
हम्म।
जी।
उसके अलावा आप ट्रैवल करो, हम अभी रिसेंटली गए थे बनारस, आप कहीं भी मेघालय गए थे हम, तो
जी। जी। हम्म।
हम्म।
बीच बीच में I take travel breaks also.
यानी बैलेंस्ड लाइफस्टाइल तो अपनाना ही होगी। एक
बिल्कुल।
हाँ।
और कॉलर जुड़ गए हैं राजस्थान से हमारे साथ, पूछिए अपना प्रश्न पूछिए।
यश यशवंत जी, सुन पा रहे हैं आप हमें?
जी मैम, मैं सुन पा रहा हूँ आपको।
हाँ जी, सवाल पूछिए।
जी, एक तो पहले ये कहना चाहता हूँ, DD Morning Show एक बहुत अच्छा नवाचार है और इसके लिए आपकी सारी समूह को बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरा सवाल यह है कि क्या महिलाएं घर पर रहकर यूपीएससी की तैयारी कर सकती है? सभी महिलाओं की तरफ से मेरा सवाल है। यहाँ राजस्थान में महिलाओं को बाहर नहीं निकलने दिया जाता है, पढ़ने की बहुत ज्यादा, क्या ये पढ़ सकती है?
हम्म।
ये सवाल मेरा मैम। धन्यवाद।
जी, क्या कहेंगी श्रेया?
तो
हाँ, तो डिजिटल एजुकेशन तो रेवोल्यूशन है एक तरीके से,
जी।
हम्म।
कोविड के बाद तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है।
हम्म।
हम्म
तो आ, उस कोविड के बाद से ऐसा हुआ कि जो ऑफलाइन क्लासेस होती थी तो अब वो ऑनलाइन भी अवेलेबल होती हैं सारी पोर्टल्स पे।
राइट राइट राइट।
तो जो रिमोट एरियाज़ हैं और ऐसी जगह हैं जहाँ पे लोग एक्सेस नहीं कर सकते।
हम्म।
जी।
पर जैसे कई महिलाएं में भी उनको कोचिंग की जो सुविधा है वो उपलब्ध नहीं हो पा रही है किसी वजह से, आर्थिक स्थिति है या वो वहां तक पहुंच नहीं पा रही हैं, तो क्या बिना कोचिंग के भी आ, मुमकिन है क्लियर करना यूपीएससी?
हाँ, बिना कोचिंग के मुमकिन है। मैंने पर्सनली कोई फाउंडेशन कोर्स नहीं लिया था ओनली आफ्टर वन फेलियर
हम्म
हम्म।
जो 2022 में I could not clear, after that उसके बाद मैंने टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करी थी, क्लासेस मैंने नहीं लिए थे।
अच्छा।
हम्म, हम्म।
बाद में करंट अफेयर्स के लिए कुछ क्लासेस लिए थे और जो मेरे वीक पॉइंट्स थे उनको
हम्म, हम्म।
हम्म।
फिलअप करने के लिए मैथ्स की क्लासेस ली थी।
हम्म, हम्म।
तो ज़रूरी नहीं है कि आपको फाउंडेशन बैच पूरा लेना है,
हम्म।
जी।
सारे क्लासेस लेने हैं,
हम्म।
हम्म।
आप बुक्स ले लो,
हम्म।
राइट।
आप एक बार शॉपिंग करने जाओ, आप सब कुछ मटेरियल कलेक्ट करो, सेल्फ स्टडी कर लो।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
राइट।
जी, श्रेया, फेलियर की बात की, क्या फेलियर भी बहुत कुछ सिखाता है?
फेलियर एक्चुअली काफ़ी कुछ सिखाता है। फेलियर के बाद हमें लूप होल्स पता चलते हैं अपनी
जी।
हम्म,
प्रिपरेशन में
हम्म।
वेरी इंपॉर्टेंट।
कि ये सब्जेक्ट में मैं वीक थी
हम्म।
हम्म।
या फिर यहाँ पे मुझे और काम करना था।
हम्म, हम्म।
तो
और एक और बात, जो फेलियर के बाद रीस्टार्ट किया जाता है उसमें किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए? क्योंकि कई बार ये होता है ये तो मेरा पढ़ा हुआ है, ये तो मुझे आता है, ऐसे करके आगे बढ़ जाता है एस्पायरेंट।
अ, एक बार अपने आप को एनालाइज करना चाहिए, टाइम देना चाहिए 2-3 डेज़ का कि मेरे मिस्टेक्स क्या रहे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद एक और चीज़ आपको करनी चाहिए कि टॉपर्स के आप वीडियोस देखिए,
जी।
हम्म।
वो काफ़ी ऐसी चीज़ें बताते हैं कि उन, उनकी लाइफ में भी फेलियर्स रहे होते हैं,
हम्म।
हम्म, हम्म।
तो आपको उनकी जर्नी से सीखना चाहिए।
हम्म।
हम्म, हम्म।
देखिए, यूपीएससी में रिटन एग्जाम तो होता ही है, साथ में इंटरव्यू का भी उतना ही महत्व है। तो रिटन की तैयारी के बारे में तो बहुत कुछ होता है, लेकिन इंटरव्यू के लिए कैसे तैयारी की जाए?
इंटरव्यू के लिए अ, दो तरीके के एस्पिरेंट्स होते हैं, एक तो वर्किंग एस्पिरेंट्स होते हैं और एक अ, मेरी तरह जो लिटिल बिट डोमेस्टिक एस्पिरेंट्स होते हैं। तो वर्किंग प्रोफेशनल के लिए टू स्पीक उनके लिए ईजी रहता है,
हम्म।
जी।
बट अगर आप एक प्रिपरेशन कर रहे हैं काफ़ी साल से and you have not been so vocal, तो आपको मॉक इंटरव्यूज़ देने चाहिए।
जी। जी, जी।
जैसे काफ़ी सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स होते हैं, वो मॉक इंटरव्यूज़ आपको फ्री में प्रोवाइड कराते हैं,
जी।
ओके,
तो आपको वो देने चाहिए।
जी, श्रेया, तो आपने जो ये इन्फॉर्मेशन साझा की हमारे साथ, निश्चित तौर पर जो हमारे यूपीएससी एस्पायरेंट्स हैं उनको ये मोटिवेशनल फोर्स का काम किया होगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया DD Morning Show में आने के लिए, बहुत बहुत आभार।
धन्यवाद।
धन्यवाद।